मैं यदि भगवान को और भगवत धाम को जाने की इच्छा, श्ट्रोंग इच्छा, प्रबल इच्छा अगर होगी हमारे हिर्दे में, तो अवशी स्वेम भगवान आथ पकड़ ले दिंग, आईए, बहुत दिनों से प्रियास कर रहा है, तरस रहा है, मैं भी भगवत धाम जाओं, मैं भी भगवत जाओं, मेरा नाम जब करता है, किरतन करता है, नाजता है, पागलों इतर चल, स्वेम भगवान आथ पकड़ के ले जाते हैं, जम के दूत नहीं आते हैं, तो गुर्णाना जी कहते हैं, हर अर नाम जपंत्या, किछ उनक हैं जमकाल, जमकाल आपको यमकाल आपको नहीं पकड़ेगा, यमराज नहीं, ना तो यमराज ना यम के दूत नहीं आएंगे आपके पास, स्वेम भगवान के दूत आएंगे, स्वेम भगवान आएंगे, योग ख्षेम वहामियम, मेरे भगतों को क्या चाहिए, उसे मैं पूरा करता हूँ, तो ये तपों का बतला है, यग्यों का बतला है, भगवान ने, सत्रुए ध्याय में बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ बतला ही, तीनों गुनों की सारी रूप रहे का बतला दी, ये हमने क्या चीज़ अरजित की है, कमाई की है, उसके अनुसार ही हमारा जीवन चलता है, लिए उसमें रद्दों बदल कर सकते हैं, आज जो अंगुठा चाब ब्यक्ति है, क्या वो पढ़ लिखके और बिये हो रहे में नहीं हो सकता है, हो सकता है, इंजिनियर नहीं बन सकता है, प्रियास तो करना पड़ता है, आज कोई मूर्ख है, वो किसी सादू के और सत्संग में संपर्क इस्थापित करके, और वो भी महान भक्त बन सकता है, कौन जानुठा शदना कसाई क्या था, मांस काट-काट के बेशता था, लिए उसने एक दिन फैंक दिया सारा मांस, दुकान बंद कर दी, ताला लगा द चल दिया भगवान की प्राप्ति के लिए, पैदल नंगे पाउं, जगनात पुरी के और चल दिया, और आज सदना कसाई को लोग जानते है, पूरा भक्त मंडल जानता है, भगवान के सारे भक्त जानते है, संसार जानता है, कि सदना कसाई कौन थे, मीरा बाई कौन थे, कर गुरु गोविन सिंग जी कौन थी ये सब को सब संसार जानता है आदमी किसी भी इस्तिती में हो वहाई से यदि वो चलने लगे तो भगवत धाम तक जा सकता है चाहे वो इस्तिरी हो या वैश हो या शूद्र हो या कहीं किसी भी इस्तान पर हो किसी भी भावना में हो चोर डाकू भावना में हो तो भी उसका कल्यान भगवान करते हैं यो उप्रियास तो करना पड़ेगा इसलिए आज ये दिया कोई व्यक्ति रजोगुन में है, तो अपनी रजोगुन को देरे देरे दबा सकता है, सतोगुन को बढ़ा सकता है, सतोगुनी भोजन करना, सतोगुनी लेंदेन करना, सत्त बोलना, सत्त ब्यवार करना, सबको खुशी देना, पेड़ों को पानी देना, फूल आएंगे, तकलीप नहीं देन किसी को कुट्ते बिल्लियों को भी किसी दूसरे अन्य प्राणियों को भी तकलीप नहीं देना तो आपका सतोगुन प्रबल होता जाएगा संतों के अंदर कितना प्रबल होता है सतोगुन मान संतों के अंदर तो शुद्ध सत्त होता है तो इनों गुनों से वो परे इस शरीर में रहते हुई मुक्त आत्मा होते हैं मुक्त हो चुके होते हैं और शरीर एक दिन गिर जाएगा ये तो मरण धर्मा है उसके बाद वह बहुत दाम के भास ही होते हैं वो इलाइटेंड सैंतकाओ या भगवत प्राप्ति जिनको हो गई है वो शरीर में रहते हुए भी लगते हैं हमारे जैसे ही लेकिन वो मुक्त हैं आज भी है ऐसे संत धर्ती पर तब तो ये धर्ती ठीकी हुई है तब तो ये चांद और सूरिये उद्य होते हैं उन संतों के क संतना होती जगत में जल मरता संसार एक जूइस कथा है बहुत अच्छी है सोदों नाम का एक शेहर था उसमें बड़े पापाचार होने लगे थे एक बार कथा है लिए शिक्षा प्रद है भगवान ने सोचा कि सोदों को मैं जला डालूँगा इसमें बहुत पाप हर तरह क पाप हो रहा है हर आदमी पाप करने लगा है जो इस यहुदियों के अंदर कथा है कि इस धर्ती के उपर च्छतिस संत सदेव रहते हैं और वो संसार का भला करते रहते हैं और उनकी बैजे से संसार कायम है तो वहाँ पर एक संत को सौदाम में बेज दिया उसने बहुत प्रयास कि लोगों को जगाने का कि भाई तुम ये क्या करते हो अरी उस प्रभु का नाम लो उसने बहुत प्रियास किया, बहुत चिला चिला के और लोगों को उबदेश करता, भगवान की गीत गाता, लोगों को सुनाने का प्रियास करता, लेकिन कोई उसकी बात मानता है नहीं था, कोई सुनता है नहीं था, कोई उसकी तरफ देखता है नहीं था, इगनोर करते थे तब जाके लेकिन वो तो संत था उसका तो नित्य का काम है उस भगवान को भगवान की गीत गाना, रिजाना, जब करना, नाचना भगवान के लिए आगर एक दिन एक बालक ने उसको पूछा कि बावा, तुम इतना जोर-जोर से गला फाड़ के चलाते हो क्यों, इससे क्या होता है, तुमारी तो कोई बात भी तो नहीं सुनता कितने मेहनों से तुम्हार रोज नगर में सडकों पर घूमते हो जोर-जोर से भजन गाते हो, कीर्थन करते हो, इससे क्या होता है किसी के ओपर कोई असर तो पढ़ता नहीं फिर क्यों अपना गला फाड़ते हो बेर्थ में बालक ने पूचा बालक के और संतों के बीच में कुछ बारतलाप हो जाती है कि बालक भी बड़े निर्दोश होते है तो उन्होंने संत ने बोला कि बेटा पहले तो मैं इन लोगों को जगाने के लिए गाता था रोज घुमता था रोडों पर सड़कों पर कि कोई सुन ले मेरी आवाज यह किसी ने नहीं सुना पिर मैं समझ गया कि यह लोग सुनने वाले नहीं है अभी मैं खुद अपने लिए गाता हूँ और इसलिए गाता हूँ कि कहीं इनके चक्कर में इनके लपेटे में मैं खुद ने आ जाऊँ इसलिए मैं जोर-जोर से गाता हूँ कि यह मुझे भी अपने रंग में ने रंग दे आगिर भगवान की प्रेज़ना उस संत को हुई कि किसी ने आके समाचार दिया कि बावा तुम यहां क्या कर रहे हो सौधाम सहर के अंदर बहुत समय हो गया तो ओ देखो यहां नजदीक में 15-16 माईल पर एक दूसरा गाउँ है वहाँ पर लोगों को तुमारी आवश्चता है वो बिचारे तरसते हैं प्यासे हैं कि कोई हमारे गाहों में कोई संता है कभी कभी हमने सैक्ड़ों हजारों वरसों से कोई संत के दर्शन नहीं किये तुम वह आजाओ तुम्हेरी जरुत है उसने का अच्छा भगवान का यह आदेश होगा तो यह पहुंच गये होँआ और वह जरुत थी वह लोगों को जरुत थी उस बाबा की आवगत किया आरती उतारी चरण छुये सब ने सब गाहों वालों और उनके सामने बैठ गएगी उस प्रभू की बाहर तालापा में सुनाओ हम यह जनम जनम से तड़प रहे हैं यह दुख के सागर में संतना होते जगत में जलमरता संसार इसलिए शास्त्र साधू और गुरू यह तीन में से एक की शर्ण में आप रहते हैं तब आपका पतन नहीं होगा तीनों की शर्ण में जाता हैं आप महा भागिसाली हैं लिए तीनों में से एक की शर्ण भी आप ग्रेंड कर लेते हैं या तो कोई शुद्ध शास्त्र की शर्ण में रही है या कोई साधू जो साधना कर रहा हो उस भगवान को रिजाने की भगवद्धाम को जाने की उसके सत्संग में उनके चर्णों में प्रणाम कीजिए या फिर आपका कोई एक शुद्ध गुरु हो जो आपको भगवद्धाम का भगवान का प्रेम देता हो बाटता हो भगवान का मार्ग बतलाता हो इन तीनों में से एक की भी शर्ण में आप रहोगे तो आपका पतन कभी नहीं होगा तीनों में से किसी की भी शर्ण में नहीं है तो आपका पतन निश्चित होगा ये वेद वाक्ये हैं शास्त्रों के वाक्ये हैं इस प्रकार से सत्रवे अध्याय में भगवानी तीन गुणों की मेहता बतलाई सत्योगुन में आने से ये पूरा समाज ये प्रत्वी सत्योग में प्रविश कर जाती है आज भी आज भी अगर विश्व शत्य में हो तो प्रत्वी के उपर सत्योगुन है और जब सत्तोगुन की एक टांग भी तूड़ जा है कहते हैं कि धर्म इस चारो यूगों में सत्तोग में धर्म चारो टांगों पर खड़ा रहता है जब बैल चारो टांगों पर खड़ा रहता है शिव जी के शिवाले में जब जाते हैं आप तो शिवाले में प्रिविश करने पहले ही आपको नंदी जी बैठे मिलते हैं शंकर भगवान के बाहन वो बैल का स्वरूप है वो धर्म का स्वरूप है उसको हम पहले हाथ लगाते हैं कि हम धर्म के उपर चल रहे हैं ए बोले ना तो हमारी प्रणाम स्वीकार करो हमारा दूद स्वीकार करो, हमारा जल स्वीकार करो हम आपको फूल लाए हैं, पत्ते लाए हैं, फल लाए हैं नंदी जी के पहले हम आथ लगाते हैं चरणों की सत्यूग में धर्म चारों पाओं पर खड़ा होता है इसलिए सत्यूग कहलाता है सचाई सफाई तपश्या और दया ये चार पाओं है धर्म के यह सत प्रतिशत चारों पाओं पर सत्युक खड़ा होता है इसलिए सत्युक कहलाता है धर्म खड़ा होता है इसलिए वो सत्युक कहलाता है ऐसा समय फिर एक टांग कैसे टूटती है 25 परसेंट लेस हो जाता है धर्म तो त्रेता ही हुगाता है और यदि दो टांग टूट जाएं तो द्वापर ही हुगाता है पर इन पैर द्वापर दो पैर दो पैर पर धर्म कड़ा रहता है 50% धर्म लुप्त हो जाता है, समाज से, फिर आता है कल्यूग, कल्यूग में एक टांग पर, प्रारम में एक टांग पर कल्यूग स्टार्ट होता है, वन फोर्थ धर्म रहता है, शास्त्र कहते हैं कि श्री कृष्ण भगवान के इस धरादाम से जाने के समय से ही कल्यूग का प्रारम है, यानि 5300 वर्ष कल्यूग को हो गए, चलते हुए, कल्यूग की आयूग 432,000 वर्ष आ की है, तो धर्म बिगनिव में एक टांग पर यानि 25% धर्म बसता है इस धर्ती के उपर, समाज के अंदर, लेकिन कल्यूग की आयूग इतनी अधिक है कि दिर दिर ये टांग भी वीक, कमजूर पढ़ जाती है, क्षत पिक्षत हो जाती है, और धर्म पूर्ण तया कल्यूग में देश बिदेश एक देश दूसरे देश से टक्रा रहा है, काले गोरे का कल है, मैं मेरे का बड़ा बोल बाला हो जाता है, आदमी इतना सेल्फिश हो जाता है कि ओ दूसरे अपनी स्वार्त के लिए लाख वादी मरे तो मरो कोई परवा नहीं है, ये कल है यूग है, कल इसलिए शास्त्रों ने, महत्माओं ने, चैतन महाप्रूव ने और अनेकों ने, ये ही कहा है कि कल यूग जो तुलसी दाजी महाराज कितनी सुन्दर चौपाई मगाते हैं, कल यूग केवल नाम आधारा, सिमर सिमर नर उतर ही पारा, कल यूग में हरी का नाम एक मात्र जार है, ये दि कोई को कल्यूग, ये संसार से, जनम मरन जराब्यादी के चकर से, छूट के मुक्त होके, भगुत धाम को जाना होतो है। प्रविष्ट पानेगा, और कोई मार्ग नास्तेव, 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 नाईठेव, नाही है, नाही है, नाही है। ये उपनिशदो के वाग है, और चैतरन नहापरू जीवन बर इनका उप्देश किया। हरीरुंटान एकलो नास्थिवा नास्थिवा ऑनास्थिवा गतिरय निथा हरेԵШिष्ना, हरेक्रिष्णा, कृष्ना, कृष्ना, प्रुष्णा, हरेकर्स्प्रूक्रिष्ना हरे չरे uitao, हरे आम, हरे नाम, हरे नाम, हरे Kardashénergie 光ग हरी कृष्णा अरे कृष्णा ऐ पृष्णा कृष्णा हरे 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 रामाहरे रामा हर मर्यौन हरे हरे भगवान के पवित्र मामों का के रतन कीयों जब कीजिए आप पवित्र हो जाएंगे आपको उस वस्तु की प्राप्ति हो जाएगी जिसके लिए बड़े-बड़े संत तरस्ते हैं आनंद, पर्मानंद, भगवत प्राप्ति इस प्रकार से आज का जो ससंग का प्रसंग है और अठारवाद्य आए शिरीमत भावत गीता का अठारवाद्य आए उसमें प्रविश्क करने और सस्तंग करने आज हम जा रहे हैं शिरीमत भावत गीता आपको सत्थ पत्थ के दर्शन करा देती है और जो सिर्मत भागवत गीता को इर्देयांगम करके जीवन को जीता है उसको भगत प्राप्ति खरा देती है इतना पावरफुल यदि ये शास्त्र नहीं हो तो कोई भगवान स्रीकृष्ण की वाणी है गीता शास्त्र मिदं पूर्णयम योपठेत प्रियत है पुमान विश्णोपदम एवापनोती भै शोक आदिवर जीता विश्णोपद यानि बैकुंट बैकुंट को प्राप्त कर लेता है आदमी और जीते जी इस संसार में भै और चिंताएं ब्याप्तनी होती गीता की शर्ण में रहने से गीता का अध्यन करने से गीता अध्यन शीलश्य प्राणायाम परश्य चोग प्राणायाम क्या प्राणायाम के परायन रहने वाला इनी सांस सांस में गीता आपकी इड़े में बसी हो प्राना है गीता अध्यन शीलश्य गीतागा अध्यन करने वाला प्राणों से इड़े से प्रेम के साथ, भक्ती के साथ, सरद्धा के साथ यही नहीं कि हम चलो हम डौक्टर हम पढ़ लेते हैं क्या लिखाए जानते हैं गीता में अरे ठीक है ओगी नहीं ये ये शास्त्र नित्यनूतन है ये नहीं कि वो पांच जार वर्ज पहले का समय था कृष्ण जी ने अर्जुन को उपदिश किया हमें क्या लेने देना नहीं अर्जुन के माध्यम से युग युगों के लिए भगवान ने तो कहा कि स्रश्टी के प्रारम में ये भागुत गीता का ग्यान मेंने सूरिय लोग के राजा भीविश्वानू को दिया था अभी वेग्यानिकों को तो ये बात समझना आती नहीं कि सूरिय लोग में भी राजा होता है सूरिय लोग तो एक जलता हुआ आग का गोला है इससे आगे उनकी मती नहीं जाती इतना तो जानने लगे हैं वेग्यानिक कि सूरिय की जो आगे जो अगनी की लप्टे उठती हैं उनमें बहुत अधिक ताप मानें लिए जितना भीतर जाओ उतना ताप मान कम होता जाता है नहीं सूरिय लोग के उपर हम जैसे प्रत्वी पर रहते हैं इसे लोग रहते हैं यह शास्त्र कहते हैं और शास्त्र प्रमान है तो और आज अभी विश्वानू थे कभी बैवश्वत मनू उसके बार उनके बाद बैवश्वत मनू आज की ताया फिर एक्ष्वा को महाराज वैवश्वान मनु के पुत्र तो इन बातों को समझने के लिए हमें भागुत गीता पढ़नी चाहिए इमम विवश्वते योगं प्रोग्तवान हम अव्ययं विश्वान मन्वी प्राह मनुरिक्षा कवे ब्रवीत एवं परंपरा प्राप्तम इमम राजरशियो विदु हुँ सैकाले ने महता हुँ योगो नश्था है परंतप सैवायं मयात यद्यह योगह प्रोग्तः पुरातन हा भक्तो असी में सकाचेती रैश्रम हेतद उत्तमम हे अर्जुन्ते तु मेरा भक्त है और मेरा मित्र भी इसलिए वो ही पुरातन ग्यान तुझे मैं देने जा रहा हूँ ध्यान से सुनू ठीक है समय का अभाव है इसलिए मैं वाने को विराम देता हूँ जैगो पहल ओम नमो भगवते वासु देवा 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 ओम नमस्कृत्यम् नरमचेव नरोतमम् देवीम् सरस्वतिम् व्यासम् ततुजया मुदिरेतु नष्टप्रायेशु अभद्रेशु नित्यम् भागवत्सेवया भागवते उत्तमिश्लोके भक्तिर्भवती नेष्टकी। ओम् शान्ति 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 जैगोपाल आई सत्संग प्रेमी जनौ आपका हर्दीक स्वागते श्रीमत भागवत गीता के सत्संग में पिछले सत्संग की कड़ी में हम नहीं कह पाए समय का भाव था आई आज श्रीमत भागवत गीता के अठारवे ध्याय में प्रिविस करते हैं और भगवान की मदर वानी को सुनते हैं जो वानी सभी का कल्यान करती है एकम शास्त्रम देव की पुत्र गीतम एको देव की पुत्र एव एको मंत्रश्य तश्य नामानियानी कर्माप एकम तश्य देवस्य सेवा लोग ब्रमित होते हैं कि एको मंत्रश्य तश्य नामानियानी कि देव की पुत्र का ये एक मात्र मंत्र है औरों का नहीं अनेको धर्म है दर्ती पर और दूसरी धर्तियों पर नहीं एको बहु नाम, वो एकी तो बहुत नामों से जाने गए है परमेश्वर तो एक ही है सभी का हम सभी उनके अंश है ममेवा अंशो जीव लोके जीव भूतह सनातना जैसे भगवान ने स्वेम कहा है गीता में कि अनंत ब्रह्मांडों में ये अनंत आत्माई ये मेरे अंश हैं आको नाम, बहुत नामों से जाने गए है करोनों, खर्वो नामों से अर्वो नामों से एक ही परमेश्व है शंसकृट के विद्वानों ने उनको खर्वान कहके बोला क्योंकि उनका जैसा आकर्शन कहीं नहीं है, परमेश्वर का जो परम एश्वर येवान है, जो सड़ एश्वर ये प्रधानता में जिनके पास हैं, उनके जैसा कोई वो परम रूप वान है, परम शक्तिवान है, परम धनवान है, परम वेराग्यवान है, परम बुद्धिमान तो शड़ छैश्वर ये प्रधानता में जिनके पास है उनको परविश्वर कहते हैं इसलिए उनका ज्विसा कोई आकर्शन कहां मिलेगा ब्रह्मा जी कहते है इश्वराहा परमाहा कर्शन सचिदानन्द विग्रहा अनाधिराधिर गोविंदहा सर्वकारन कारणम He is the cause of all causes वो परमाकर्शन वो कृषण संस्कृत में कृषण कहते हैं हिंडी मामा आकर्शन कहते हैं इंगलीश में अट्रक्शन कहते हैं He is all attractive It means कृषण जो सब को मोहित करते हैं उनका एक नाम मोहन है मन मोहन सब के मन को चुरा लेते हैं अपनी और आकर्शित कर लेते हैं। दौापर में भी जो कृषन थे, तो सब उनके रूप को देख करके, सब उनके जुख जाते थे चरणों मोहित हो जाते थे, उनको देखते ही। असरों को छोड़के, असरों को छोड़के, असर भी तूट जाते थे लिए समय लगता था, समझने में। और या फिर भगवान की इच्छा नहीं थी, उनको पनिश्मेंट देना ही था, तो फिर उनको कैसे समझे भगवान को। उनको पनिश्ट करने के लिए तो आए थे, परित्रनाय साधूनाम, विनाशाय चहदुस्कृताम, धार्म संस्ताप नार्थाय, सम्भवामी युगे युगे। शिर्मत बागवद गीता का अठारवाज ध्याय, सुनिए, अर्जुन वाच, अर्जुन बोले, सन्यास्ष्य महाभाव, सन्यास्ष्य महाभाव, तक्त्वम इच्छामी वेधितुं, त्यागश्य चरिषिकेष्व, प्रतकेष्नी सुधना, अर्जुन अर्जुन झालावद युगे। understand the purpose of renunciation यानि त्याग and of the renounced order of life यानि सन्यास ओ किलर आप दिकेशी डीमन माश्टर आफ दी सैंसेश या अर्जुन ने पूछा है बगवान के दो नाम या पर अर्जुन ने अपने मुख से उचारण के एक दो रिशी के इस कहके बोला है अर्जुन और दूसरा केशनी सुदन केशी नाम का एक राक्षस कंस का भीजा हुआ जो घोड़े के रूप में एक ताकत वर घोड़े के रूप में आया था और लाद दे दे के और कृशन बर्राम को मार देनी की चेश्टा की बगवान कृशन तो बाल सुरुप में थे उस समय आच साल क की आस्ता होगी नौ साल की होगी उन्होंने पाउं पकड़के उस केसी को ऐसा उपर को फैका कि वो तार के पेढ़ में अटक गया और मुझ खोल दिया मर गया तो इसलिए लोगों ने केसनी सुदन कहके पुकारा केसी को मारने वाले उनका एक नाम केसनी सुदन पड़ गया रिशी केस कहते हैं जो सभी इंद्रियों को तरप्त कर दे सारे बिश्व ब्रह्मान को तरप्त कर दे उसको रिशी केस कहते हैं तो माश्टर अब दी सैंसेज और जो तमाम सैंसेज यानि इंद्रियों का माश्टर जो होता है उसको स नामों से बहगवान को जाना गया कहीं मदु सूधन कहीं माधाओ कहीं केश हो कहीं दामोदर इस सब नामों के साथ में एक एक लीला भगवान की जुड़ी हुई है मदू सूदन भी मदू कैटब नाम की असरों को मारा तो मदू सूदन कहलाए मा येशोदा ने एक बार कृष्ण बगवान को रसी से बांदिया था ओखली से ओखली मुसर जो होते हैं ओखली से तो उनका नाम दामोदर पड़ गया तो लोग दामोदर कहके बोलने लगे दाम यानि रसी उधर यानि पेट रसी से पेट को बांदिया था दामोदर बगवान छोटे गुटनों के बल चलते थे उस समय तो कृष्ण जी तो येशोदा मा को और एक दिन नाराज हो गए क्योंकि येशोदा मा गोदी में लेकर के दूद फिला रहे थी इस तन पान करवा रही थी तो एकदम से ध्यान आया इशोदा जी को कि मेरा दूद तो आग पर रखा है कि निकल तो नहीं जागा तो तुरंत एक कृष्ण जी को जमीन पे डालके और दूद को समालने समालने के लिए चली